Hello everyone, welcome back another blog. और आप सबको बहुत बहुत सुप्रभात, गुड मॉर्निंग। और जैसा कि किचन देखिए मेरा बिल्कुल नीट एंड क्लीन है और रात में ही मैं बिल्कुल क्लीन करके सोती हूँ। बस ये डिलिया में बर्तन रहते हैं जिन्हें मैं मॉर्निंग में लगाती हूँ, क्योंकि धुल के तुरंत नहीं लगाती हूँ मैं बर्तन। और यहाँ पर मैं अपने लिए पानी गर्म कर रही हूँ। आज कोई ना कोई मैं ना डिटॉक्स वाटर लेती हूँ मॉर्निंग में, तो मैंने रात में जीरा भिगो के रखा था, उसी का पानी बना रही हूँ। जब तक मेरा पानी होगा तब तक इधर मैं बर्तन लगा लूँगी एक एक करके, और जो बर्तन ज़रूरत है उन्हें मैं ऊपर ही रख रही हूँ, बाकी सारे अंदर बिल्कुल सेट कर दूँगी। तो इसी तरीके से मल्टीटास्किंग करते हुए सारा दिन का हम लोगों का काम होता है, मॉर्निंग से लेके नून तक आप कह लीजिए या पूरा दिन कह लीजिए। और वैसे आज का ब्लॉग में अपना फाइव ए एम से टू ए पी एम का मॉर्निंग टू नून का रूटीन जो है मेरा, वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। होप सो आप लोगों को पसंद आएगा, और ज़रा सा भी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और आपका लाइक और एक सब्सक्राइब बहुत मोटिवेट करता है। तो बच्चों के लिए यहाँ लंच प्रिपेयर हो रहा है, टिफ़िन प्रिपेयर हो रहा है। तो टिफ़िन में बनेगा पालक पनीर का पराठा। तो पालक को मैंने रात में ही साफ़ करके उसको बॉईल करके रख लिया था, सुबह बस ग्राइंड कर लिया है। और ये पनीर को भी अच्छे से मैंने मैश कर लिया है। इसमें बेसिक मसाले जैसे थोड़ा सा भुना हुआ धनिया, जीरा, नमक, लाल मिर्च, कसूरी मेथी और थोड़ा सा चाट मसाला और नमक, ये सब मिक्स कर दिया है। और ये अनियन को थोड़ा सा चॉप करके उसे भी मैंने डाल दिया है और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। हमारी ये पनीर की फिलिंग बिल्कुल रेडी हो गई है। इसमें से हरा धनिया थोड़ा सा डाल देंगे, और अगर आपके यहाँ हरी मिर्च खाई जा रही ना तो आप हरी मिर्च भी डालिएगा। ये मैं बच्चों के टिफ़िन के लिए बना रही हूँ, बच्चे हरी मिर्च नहीं खाते हैं तो मैंने नहीं डाला है। वैसे बहुत अच्छा इसका स्वाद आता है। बस पालक का आटा गूंद लूँगी। इसमें मैंने पालक डाला है और अजवाइन को थोड़ा सा रब करके हाथ में डाल दिया है, हाथ से रब करके डाल दिया है और नमक डाल के इसका एक सॉफ्ट डो तैयार कर लूँगी। बच्चों के स्कूल का पाँच बजे भी उठती हूँ ना, थोड़ा फ्रेश फ्रेश होने गई, आधा घंटा उसमें लग जाता है। फिर उधर इधर के ताले खोलना या गेट खोलना, ये सारे काम में ना पूरा आधा एक घंटा चला जाता है। फिर थोड़ा सा वॉक भी करती हूँ तो पूरा एक घंटा चला जाता है। और उसके बाद मैं किचन में आती हूँ तो देखिए किचन में आते ही मतलब कब सात सवा सात बज जाता है बिल्कुल पता ही नहीं चलता है।
तो बच्चों का भी टाइम हो गया था इतना सब करते करते। और ये हमारे पराठे भी बनना हम लोगों ने मैं पराठे भी बनना हम स्टार्ट बनाना स्टार्ट कर दिया था। तो छोटे छोटे मैंने पराठे बनाए हैं, बच्चे छोटे ही छोटे पराठे ले जाएंगे और छोटे छोटे करके मैंने दो पराठे बना दिए हैं। तो पराठे मेरे तैयार हैं। और यहाँ देखिए मेरी छोटी बेटी नहा के आ चुकी थी, पूजा कर रही थी। इसका डेली का मॉर्निंग का यही रूटीन है, ये पूजा करके ही जाती है स्कूल। तो बच्चे स्कूल जा चुके थे और फिर उसके बाद मैंने cleaning करी, डस्टिंग करी, फिर नहाया धोया। और क्योंकि आज थोड़ा जाना था बाहर तो एक्सरसाइज वैसे मैंने स्टार्ट करी है थोड़ा बहुत, लेकिन कभी ना कभी मिस हो जाती है ना चाहते हुए भी। आज थोड़ा जाना था बाहर तो थोड़ा जल्दी करना पड़ा। और ये मैं अपने लिए पराठा बना रही हूँ, एक पराठा बनाऊँगी लेकिन थोड़ा सा साइज़ में बड़ा है क्योंकि मैं थोड़ा मॉर्निंग ब्रेकफास्ट पर्सन हूँ, मुझे ब्रेकफास्ट ज़रूर चाहिए, चाहे कैसा भी हो, चाहे रोटी सब्जी हो या पराठा हो या कुछ और चीज़ हो, लेकिन ब्रेकफास्ट मुझे ज़रूर चाहिए। तो पराठा सेक लिया है, इसे दही के साथ लूँगी और थोड़े से आलमंड हैं जो रात में भिगो के रखती हूँ और हम सब आलमंड थोड़ा से ले लेते हैं, तो वही मैं अपनी प्लेट में रख रही थी। अच्छा, हस्बैंड पनीर पर के पराठे पसंद नहीं करते हैं खाना, तो उनके लिए बस ऐसे ही ट्रायंगल वाला पराठा मैं सेक रही थी और इसे दही के साथ उन्हें भी दे दूँगी। बस हम लोग नाश्ता करके थोड़ा बाहर का काम है उसके लिए निकल जाएंगे। ये रहा मेरा नाश्ता, थोड़ा सा दही और एक पराठा। और ऐसे ही हस्बैंड का है, बस उनका प्लेन पराठा है, ट्रायंगल वाला नहीं है। तो दोपहर में आने के बाद, मतलब बाहर से आने के बाद दोपहर हो गई थी और बच्चों का भी टाइम हो रहा था। ये तो कहिए सब्जी वगैरह और आटा गूंद के मैं रख के गई थी, सब्जियां काट के रख गई थी, मसाला भी पीस के रख गई थी। तो फटाफट आके तुरंत मैंने खाना बनाने का स्टार्ट कर दिया कि जब तक बच्चे आए ना तब तक खाना मेरा बन जाए। तो आज बना रही हूँ लौकी और आलू की सब्जी, लौकी आलू का और थोड़ा टमाटर वगैरह डाल के। तो इसमें मैंने लहसुन प्याज और बेसिक मसाले पीस लिए थे और अच्छे से उन्हें भून लिया था। फिर कटे हुए टमाटर मैंने डाल दिया, थोड़ा सा टमाटर को मैश हो जाने देंगे और इसे थोड़ा सा ढक के पका लेंगे। और आज की सब्ज़ी सच में बताएं ना बहुत अच्छी बनी थी। और कभी-कभी होता है ना हाथ की बात, वही सब्ज़ी हम बनाते रहते हैं और कभी-कभी बहुत अच्छी बन जाती है और कभी-कभी अच्छी नहीं बनती है। और जैसे मैं बनाती हूँ वैसे ही बनाती हूँ, मतलब अक्सर वैसे ही बनाती हूँ, लेकिन आज सब्ज़ी में बहुत अच्छा स्वाद आ गया था। और अच्छे से इसको बस भून लीजिए और से ऐसे ना इसको कुकर का ढक्कन लगाकर अगर आप भूनेंगे ना तो ये भूनते समय मसाला थोड़े से जो छींटे आते हैं ना वो इधर उधर नहीं आएंगे। तो मैं अक्सर लगा के रख बनाती हूँ, मतलब मसाला डाल दिया, डालने के बाद जब वो भुनता है, भुनने पे आता है ना तो छींटे आते हैं, तो थोड़ा सा ढक्कन अगर लगा कर अगर आप लिड लगा कर करें ना तो वो छींटे नहीं आएंगे, आपका आसपास का एरिया इतना गंदा नहीं होगा। तो मसाला मेरा अच्छे से भुन गया था और मैंने वही कटी हुई धुली हुई सब्जी डाल दी और इसे थोड़ा सा भून लेंगे और फिर उसके बाद इसमें पानी डाल के कुकर का लिड लगा देंगे। तो कुकर की लिड मैंने लगा दी थी और एक साइड में सब्जी मैंने रख दी थी और दूसरी साइड में फटाफट मैंने रोटियां निकाल ली, क्योंकि बच्चे आ रहे होंगे, फिर उनके साथ भी थोड़ा सा बैठना, मतलब उनको भी मतलब ये रहे उनको टाइम नहीं बिल्कुल मिलता है। दो बजे वो आते हैं, फिर उनको कपड़े चेंज करते करते हाथ मुंह धोते धोते ढाई बज जाता है या दो बीस, ऐसे इतना टाइम हो ही जाता है। फिर वो पन दस पंद्रह मिनट खाना खाने में लगाते हैं तो, और पंद्रह बीस मिनट वो रुक पाते हैं और सवा तीन बजे वो घर से निकल जाते हैं, उनकी कोचिंग होती है। तो खाना बना रहेगा तो तुरंत उनको जल्दी मतलब सर्व कर दूंगी, तो थोड़ा जल्दी खा लेंगे, आराम से खा लेंगे। तो खाना बिल्कुल मेरा तैयार हो गया था और जैसे ही रोटियां सेक के उठी ना तो ये नाश्ते के बर्तन पड़े हुए थे, तो फिर मैं इनको धुलने लगी और जब तक मैंने धुला इनको बर्तन बर्तन धो ही रही थी, बच्चे भी आ गए थे। तो यही मेरा डेली का दोपहर का रूटीन रहता है और बस कभी कभार थोड़ा बहुत चेंज हो जाए तो हो जाए, लेकिन अक्सर यही मेरा रूटीन रहता है। बच्चों के आने से पहले मेरा लंच तैयार हो जाता है और ये गर्मा गर्म थाली तैयार है मेरी। थोड़ा सा दही है, सब्जी है, सब्जी वाकई बहुत अच्छी बनी थी और थोड़ा सा सैलेड है। होप सो आपको ये ब्लॉग पसंद आया होगा और ज़रा सा भी पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करिए। मिलूँगी नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।